हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे climbing और trailing प्लांट्स को सपोर्ट देने के लिए Trellis बनाना बताऊंगी, जो कि आप बहुत ही ईज़िली, बहुत ही जल्दी और बिना एक भी रुपया खर्च किए बना सकते हैं। अभी जो मैं आपको Trellis या आप उसे Plant Support भी कह सकते हैं बनाना बताने वाली हूँ, उसके और भी कई बेनिफिट्स हैं। जैसे कि ये Trellis आप प्लांट के अकॉर्डिंग या वो प्लांट जिस जगह पर या जिस कंटेनर में लगा हुआ है उस कंटेनर के साइज़ के अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं। इसका एक और बेनिफिट ये है कि इस Trellis को किसी दीवार पर भी फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, जबकि ज़्यादातर Trellis दीवार पर फिक्स की जाती हैं। तो एक बार जब हम Trellis पर प्लांट चढ़ा देते हैं तो फिर प्लांट की जगह चेंज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन इस Trellis के साथ ऐसा नहीं होगा। इस Trellis वाले प्लांटर की जगह आप जब चाहें अपनी मर्ज़ी से और मौसम के अकॉर्डिंग बहुत ही ईज़िली चेंज कर सकते हैं। तो अब इस सुपर Easy Plant सपोर्टर को बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा channel SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ channel को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप और भी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देख सकें। तो सपोर्टर बनाने के लिए हमें चाहिए ऐसी किसी भी पेड़ की कुछ टहनियाँ। ये टहनियाँ कितनी लंबी लेनी है ये डिपेंड करता है उस प्लांट की ग्रोथ पर जिसके लिए आप ये सपोर्टर बना रहे हैं। अगर प्लांट की ग्रोथ ज़्यादा है तो आप बड़ा या प्लांट बड़ा है तो आप लंबी ब्रांचेस लीजिए, और अगर प्लांट छोटा है तो आप ब्रांचेस छोटी भी ले सकते हैं। अब हमें इन ब्रांचेस से ऐसे सीढ़ी बनानी है। सीढ़ी कितनी चौड़ी बनानी है ये डिपेंड करेगा उस पॉट के साइज़ पर जिसमें आपने Trellis लगानी है। इसके लिए पहले ऐसे मेज़र कर लें और फिर मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ही लैडर की चौड़ाई रखें। अब लैडर के स्टेप्स बनाने के लिए इन छोटी वाली ब्रांचेस को ऐसे पेस्ट कर लें। चिपकाने के लिए आप ग्लू गन, क्विक फिक्स या फेविकोल जो भी आप चाहें यूज़ कर सकते हैं। अब इससे और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए इन छोटी ब्रांचेस को ऐसे रस्सी से भी बांध लें।
और बस अब ये Trellis रेडी है। अब हमें इसे प्लांटर में लगाना है। पोट में लगाने से पहले अगर उस पोट की सॉइल ड्राई हो तो उसे पानी देकर गीला कर लें, क्योंकि गीली सॉइल में Trellis लगाना बहुत इजी हो जाता है। अब ऐसे होल्स कर लें और बस Trellis को इन होल्स में लगा दें। ये देखिए, ये मैंने लगा दी है। अब बस इस पर ऐसे प्लांट को चढ़ा दें। ये देखिए, अब ये ऐसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा तो Please like करें, शेयर करें और मेरे channel को SCRIBE करें। Thank you and happy gardening.